फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए सिलाई को लगा लेते हैं। तो एक बार हमने ऐसे सिलाई लगा ली और फिर हमने फोल्ड करके ऊपर कपड़े को फिर से सिलाई लगा लेनी है। तो चलिए इसे हम सिलाई लगा लेते हैं और चलिए इसके जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसकी हम कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से आपको कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स आपको किसी भी laddu gopal जी के लिए बेस बनाना हो तो ये बेस बनाना सबसे इजी है। तो मैं मोस्टली इसी तरह का ही बेस सभी ड्रेसेस में बनाती हूँ। तो इस तरह से आपको यहाँ पे इसे चाहे आप सुई धागे से सिल सकते हैं या ग्लू गन से पेस्ट कर सकते हैं। तो अब मैंने ले लिया है एक नेट का पीस, ढाई इंच हमने चौड़ा लिया है और पूरा जो नेट का लंबाई अरज होता है उसकी पूरी पट्टी को हमने ऐसे इस तरह से सील लेना है और इसे फिर हम पलट कर सीधा कर लेंगे। और यहाँ पर मैं कलंगी बनाने के लिए मैंने सिक्स इंच बाय कपड़ा ले लिया है, उसे हम इसी तरह से थ्री फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएँगे। तो इसकी हम कलंगी बनाएँगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए पट्टी जो हमने सिली थी उसको हम इस तरह से पलट कर सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद या तो आप इसे अंगूठे से अच्छे से प्रेस कर सकते हो या फिर इसे आप प्रेस कर लीजिए। प्रेस करने से थोड़ी फिनिशिंग अच्छी आ जाती है। और ये देखिए जब मैंने कलंगी के कपड़े पर सिलाई लगाई थी उसको हमने इस तरह से फोल्ड करते हुए कलंगी बना लेनी है। तो चलिए इस कलंगी को बनाने के बाद नीचे से आप सुई धागे से सील लें या इस तरह से धागे से नोट लगा लें, पक्के से नोट लगाएँ, ठीक है। तो चलिए इस तरह से हमारी ये कलंगी भी रेडी हो जाएगी। दो कलंगियाँ हम इस तरह की रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए एक मैंने थोड़ी सी बड़ी बनाई है, एक छोटी बनाई है, ठीक है। तो चलिए अब हम इसे पेस्ट कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसको पेस्ट कर लिया, ठीक है। पेस्ट करने के बाद ऊपर वाली साइड पे हम ग्लू गन लगाएँगे और इसे ऊपर एक गत्ते का पीस या मैंने ये जो ड्रेस में से सर्कल होता है ना उसे मैं रख लेती हूँ, तो मैं उसे पेस्ट कर लेती हूँ, ठीक है। तो ये टैटून का पीस होता है हमारा। तो अब हम ये देखिए अब पट्टी हम इस तरह से रैप करेंगे। तो देखिए बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको इसे रैप करना बता रही हूँ। बस जैसे जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ बस इसी तरह से आप रैप करना सीख जाएंगे। तो चलिए इस तरह से आप पगड़ी को रैप कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर चैनल में फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है, थोड़ी सी भी यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक का बटन भी ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए इस तरह से हम गोल गोल लपेटते हुए पूरे बेस को रेडी कर लेंगे, ठीक है। और फ्रेंड्स इस तरह की अगर आप ड्रेसेस मुझसे परचेज़ भी करना चाहते हैं या बनवाना चाहते हैं कोई भी साइज़ से कस्टमाइज़ करा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए इस तरह से हम इसको रैप कर लेंगे।
तो चलिए यहाँ पर हमारा पगड़ी का बेस बनकर रेडी हो गया है और अब हम इसमें कलंगियाँ पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम इसको पेस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए मेरी एक पट्टी ख़त्म हो गई थी तो मैंने दूसरी पट्टी को लगाकर इस तरह से एडजस्ट कर कर इसे पूरा कवर कर लिया है। तो आप भी इसी तरह से कवर कर लें, ठीक है। सेवन से आठ नंबर के गोपाल जी को हमारी दूसरी पट्टी ज़रूर लग जाती है, क्योंकि एक पट्टी से पूरा कवर नहीं होता। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर बड़ी कलंगी साइड में रखूँगी और जब कलंगी लगाते हैं तो आप जो बेस का ना फ्रंट बिल्कुल अपने सामने रखें, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर मल्टी कलर की लटकन लगा रही हूँ। देखिए जैसे लटकन मैंने ड्रेस में मैच किया है वैसे ही लटकन लगा रही हूँ। तो I hope कि आपको ये laddu gopal जी की पगड़ी ज़रूर पसंद आएगी, क्योंकि लटकन लगाने से जो है पगड़ी की वो तो चार चाँद लग ही जाते हैं, है ना। तो चलिए इस तरह से अब हम इसको डेकोरेट कर लेते हैं। जैसा कि हमारा ड्रेस के ऊपर मटेरियल लगा हुआ है उसी तरह से मैं इसे डेकोरेट कर लूँगी। तो पॉइंट टू पॉइंट मैंने आपको एक एक बात बताई है। अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करके ज़रूर जाइएगा, सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। Thank you for watching. Radhe Krishna. इसी तरह की सुंदर सुंदर ड्रेसेस laddu gopal जी की बनाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। Thank you for watching. Radhe Krishna. मिलेंगे अपनी एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे। और देखिए इसे मैं पूरा कंप्लीट करके आपको फाइनल लुक ज़रूर दिखाऊंगी। तो चलिए इसके मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर जो फ्रंट में है ना स्टोन लगाए हैं, तो मैंने स्टोन के ऊपर फैब्रिक ग्लू पहले से ही लगा ली है, ठीक है। ये देखिए, और इससे जो है ना पेस्ट करना बहुत इजी हो जाता है, बार बार स्टोन गिरते नहीं है। तो ये भी एक ट्रिक होती है, तो इसे आप ज़रूर अपनाइएगा। Thank you. और इस तरह से हम सारे स्टोन्स को लगा लेंगे और इस तरह से हमारी जो गोपाल जी की ड्रेस।